आज मैं शेयर करूंगी आपके साथ एक ऐसी recipe जिसमें आपको समोसा, kachori, पकौड़ी तीनों का फ्लेवर एक ही recipe में मिल जाएगा और इतनी स्वादिष्ट बनेगी कि आप इसे एक बार नहीं बार बार बनाना चाहेंगे। तो इसको बनाने के लिए हमने एक पैन लिया, इसमें एक चम्मच घी डाला, घी गर्म हो गया तो इसमें अदरक और हरी मिर्च डाल दी और इसे हल्का सा सौटे कर लिया। अब इसमें डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को भी अच्छे से भुनने देंगे। हमें बहुत ज़्यादा सब्जियों को ओवरकुक नहीं करना है। अब इसमें डाल देंगे एक कटी हुई गाजर और साथ में डाल देंगे मटर। मटर का सीज़न है और मटर की चीज़ें ना खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं। शायद ही कोई ऐसा हो जिसे मटर खाना ना पसंद हो, बाद बाकी तो सभी को मटर खाना बहुत ही अच्छा लगता है। तो मटर और गाजर डालकर इन्हें अच्छे से हम फ्राई करेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई करना है ताकि हमारी सब्जियां बिल्कुल भी जले नहीं। अब इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक ताकि सब्जियां अपना पानी छोड़ दें। चौथाई चम्मच के करीब डालेंगे हल्दी पाउडर, चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर और चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, साथ में अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। सारे मसालों को अच्छे से मिला देंगे और इसमें हमें कुछ भी अलग से डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सब्जियों में अपना खुद का ही पानी होता है, तो इसी में मसाले ये बढ़िया से पक जाएंगे। इनको इस तरीके से चलाते जाएंगे, इससे सब्जियां भी फ्राई होती जाएंगी और मसाले भी बढ़िया से पक जाएंगे। लगभग सब्जियां आधी आधी पक चुकी हैं, इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे बढ़िया से। अब एक मैशर लेंगे और मैशर की मदद से सब्जियों को थोड़ा सा मैश कर देंगे, जिससे ये स्टफिंग हमारी बहुत ही बढ़िया शानदार बनकर तैयार होगी। तो इस तरीके से हमने सब्जियों को थोड़ा सा मैश कर दिया है ताकि मटर के दाने बिखरे बिखरे ना लगें, एक साथ एकदम बढ़िया सी बाइंडिंग आ जाए। इस तरीके से हमने थोड़ा सा मैश कर दिया है और इन्हें अच्छे से मिक्स करते हुए पका लिया है। आप चाहे तो स्टफिंग को इसी तरीके से रख सकते हैं, लेकिन मैं इसमें एक आलू ऐड करूंगी क्योंकि मेरे घर में बच्चों को आलू खाना काफ़ी ज़्यादा पसंद है, तो मैं इसमें एक आलू ऐड कर रही हूँ। अगर आपके घर में बच्चे नहीं खाते हैं या फिर आप थोड़ा सा इसे हेल्दी टाइप में बनाना चाहते हैं तो आलू की जगह आप पनीर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर चीज़ भी ऐड कर सकते हैं। तो एक आलू हमने डाल दिया और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसी स्टफिंग में बढ़िया से मिला लेंगे। इससे क्या होगा, इन सब्जियों में बढ़िया सी बाइंडिंग आ जाएगी और सब्जियां इधर-उधर बिखरी नहीं होंगी। तो ये हमारी बहुत ही चटपटी सी बढ़िया से स्टफिंग बनकर तैयार है। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और यहाँ पे एक रखेंगे दूसरा पैन। तो हमने दूसरा पैन रख दिया, ये अच्छे से गर्म हो गया। इसमें डाल दिया एक कप के करीब पानी।
तो यहाँ पे एक बड़ा कप या एक गिलास पानी डाला है। पानी हल्का सा गुनगुना हुआ तो इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक ध्यान रखिएगा, सही से डालिएगा क्योंकि नमक सब्जियों में भी पड़ा है। आधा चम्मच घी डाल देंगे, इससे स्टफिंग हमारी बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होगी। सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर देंगे ताकि पानी में नमक और घी बढ़िया से मेल्ट हो जाए। तो सारी चीज़ें हमने यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर दी हैं, पानी में उबाल आ रहा है। तो बस पानी में अच्छे से उबाल आ गया, गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें डालेंगे आधा कप के करीब सूजी। तो यहाँ पे मेरी सूजी ना थोड़ी सी कम थी तो मैंने आधा कप गेहूँ का आटा ऐड किया है। तो यहाँ पे आप चाहे तो सूजी से ही बना सकते हैं पूरा नाश्ता या फिर आप गेहूँ के आटे से भी बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता बनकर तैयार होगा या फिर मेरी तरह दोनों चीज़ें मिक्स करके बना लीजिएगा। तो गैस की फ्लेम को लो रखिएगा और इस तरीके से सारी चीज़ों को मिक्स करिएगा ताकि आटा सूजी एकदम बढ़िया से मिक्स हो जाए और ये हमारी बहुत ही बढ़िया सा डो लगकर तैयार हो जाए। तो एकदम मेज़रमेंट बिल्कुल बढ़िया है। अगर एक कप आटा या एक कप सूजी ले रहे हैं तो उसका डबल पानी यूज़ करिएगा। इस तरीके से हमारा बहुत ही बढ़िया से डो लगकर तैयार हो गया है, एकदम पैन को छोड़ रहा है। तो गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और ये देखिए कितना बढ़िया हमारा डो बनकर तैयार हुआ है। तो गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है और पैन अभी काफ़ी गर्म है। तो बस ये डो बनकर तैयार हो गया तो इसको निकाल लेंगे एक बर्तन में ताकि ये जल्दी से ठंडा भी हो जाए। अब आप अगर यहाँ पे आलू को नहीं पसंद करते हैं तो इसी तरीके से स्टफिंग बना सकते हैं, लेकिन आलू डालने से ना इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो वो यही एक आलू मैंने पहले इस्तेमाल किया और तीन आलू यहाँ पे मैं मैश करके डाल रही हूँ। आलू गरम है तो इसीलिए हमें ग्रेट करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि गरम-गरम आलू बहुत अच्छे से मैश हो जाते हैं। तीन से चार चम्मच के करीब डाल दिया है कॉर्न स्टार्च। इससे ये नाश्ता जो हमारा है वो बहुत ही क्रिस्पी और करारा बनेगा और आलू में बहुत अच्छी बाइंडिंग आ जाएगी। तो आलू हमने डाल दिए और कॉर्न स्टार्च डाल दिया और इन्हें अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा। कॉर्न स्टार्च नहीं है तो इसमें आप चावल का आटा या फिर अरारोट डालिएगा और बनाकर देखिएगा कि ये नाश्ता कितना ज़्यादा क्रिस्पी और करारा बनेगा और बिल्कुल भी तेल को नहीं पिएगा। तो इस तरीके से हमें डो को लगा लेना है और ये डो बहुत ही बढ़िया एकदम स्मूथ लगकर तैयार होता है। अब इस नाश्ते को ना हमें थोड़ा सा डो गुनगुना ही रहना चाहिए, गर्म रहना चाहिए, तभी इसका नाश्ता बनाना है। डो एकदम परफेक्ट है। हाथों में इसका थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इस तरीके से हाथों में एक लोई जैसी बनाएंगे और इसे इस तरीके से जैसे हम कचौरियाँ बनाते हैं ना, उसी तरीके से हमें इसे अच्छे से भरना है।
तो स्टफिंग हमारी बहुत ही बढ़िया चटपटी सी बनकर तैयार है। तो एक से दो चम्मच के करीब स्टफिंग भरेंगे। जब तक इनमें स्टफिंग खूब बढ़िया से ना भरी हो, तब तक मज़ा नहीं आता और इस तरीके से दबाते हुए पूरे को अच्छी तरीके से पैक कर देंगे। बस ध्यान ये रखिएगा, कहीं से भी ये खुलनी नहीं चाहिए। अगर ये खुल जाएँगी तो फिर ये तेल बहुत ज़्यादा पी जाएँगी और पूरा तेल ख़राब कर देंगी। तो ये देखिए, तेल भी हमारा पैन में अच्छे से गर्म हो गया। तो यहाँ पे हम बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। इस तरीके से शैलो फ्राई ही करेंगे ताकि कचौरियाँ भी सिक जाएँगी और बहुत ज़्यादा हमें तेल का इस्तेमाल भी नहीं करना पड़ेगा। इनको आप लो टू मीडियम फ्लेम पे सेकिएगा ताकि दोनों तरफ़ से एकदम क्रिस्पी, करारी, कुरकुरी ये हमारी कचौरियाँ बनकर तैयार हों। ये बहुत ही अलग नए तरीके की कचौरियाँ हैं जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। बनाना बहुत सिंपल है और बहुत ही फ्लेवरफुल बनकर तैयार होती हैं। इन्हें आप बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं अगर आप इसमें प्याज ना ऐड करें तो। तो इस तरीके से उलट पलट करते हुए दोनों तरफ़ से क्रिस्पी होने तक या फिर गोल्डन कलर आने तक इन्हें हमें फ्राई कर लेना है। जब तक ये उलट पलट करते हुए फ्राई कर रहे हैं बढ़िया से, और ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी, करारी, कुरकुरी सी हमारी आलू की और सब्जियों से भरपूर कचौरियाँ बनकर तैयार हैं। तो इनको आप निकालिएगा और इन्हें आप चाय, चटनी, केचप के साथ सर्व करिएगा और सर्दियों का मज़ा उठाइएगा। हमारे घर में ये सभी को बहुत पसंद है तो मैंने बहुत सारी ये कचौरियाँ बनाई और सभी को बहुत पसंद आई। बड़े से लेकर बच्चों ने भी इन्हें मज़े से खाई। एक मैं तोड़कर दिखाती हूँ कितनी बढ़िया स्टफिंग है। अगर आपको।